Pasta बनाने का सबसे नया और आसान तरीका। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस इंडियन pasta. इसके लिए हम लेंगे एक बर्तन और यहाँ मैंने बर्तन में 2 ग्लास पानी डाल के इसे ढक कर हाई फ्लेम पे गर्म होने देंगे। और इसे ढके हुए लगभग 1 मिनट हुआ था और पानी हमारा बहुत ही अच्छे से बॉईल आ गया है। और अब हम इसमें 1 कप या 1 कटोरी pasta डालेंगे। pasta आप किसी भी शेप का ले सकते हैं, उससे टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ शेप का अंतर रहता है। और अब हम पास्ते को पानी में एक बार अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और इसे 2 मिनट के लिए ढककर मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। पास्ते को ढककर यहाँ मैंने मीडियम फ्लेम पे 3 से 4 मिनट के लिए पकने दिया था और pasta आप देख सकते हैं फूल के बहुत ही अच्छे से डबल हो गए हैं और पास्ते हमारे बहुत ही अच्छे से ट्रांसपेरेंट भी हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे, एक इस तरीके का छन्नी लेंगे और इस पे pasta डालकर इसे छान लेंगे, जिससे इसका पानी छन जाएगी। और अब हम 1 ग्लास ठंडा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से ठंडे पानी से भी धो लेंगे, जिससे pasta का कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगी। और अब हम इसे प्लेट या थाली में इस तरीके से फैला लेंगे, जिससे pasta हमारे चिपकेगा नहीं और एकदम परफेक्ट खिले खिले बनेगी। और अब हम इसे ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। और अब हम इसे बनाने का प्रोसेस देख लेते हैं। इसके लिए हम एक पैन लेंगे, गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब पैन गर्म हो गई है तो हम इसमें 2 से 3 चम्मच तेल डालेंगे। आप तेल की
जगह बटर का भी।
या फिर ऑलिव ऑयल या कोई सा भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और पैन में तेल को अच्छे से फैला लेंगे, जिससे पैन हमारा ऑयल से अच्छे से ग्रीस हो जाएगी। और अब हम इसमें सबसे पहले 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे पेस्ट को हम अच्छे से चलाते हुए सुनहरा कलर आने तक पका लेंगे। आप पेस्ट की जगह बारीक कटा हुआ लहसुन भी डाल सकते हैं, या फिर अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक मीडियम साइज का प्याज डालेंगे। प्याज डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और अब हम हाई फ्लेम पे इसे 25 से 30 सेकंड के लिए अच्छे से पैन में चलाते हुए भून लेंगे, जिससे प्याज हमारे जल्दी से भुन जाएंगे और इसका क्रंचीनेस बना रहेगा। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। और अब आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है और प्याज हमारे बहुत ही अच्छे से सिक गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें बारीक कटा हुआ एक गाजर डालेंगे और आधा टुकड़ा कैप्सिकम का डालेंगे। आप कैप्सिकम येलो, रेड, ग्रीन किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने ग्रीन कैप्सिकम का यूज़ की हूँ। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए 2 से 3 हरी मिर्च डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखा स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट को मीडियम फ्लेम पे ही चलाते हुए भून लेंगे, जिससे हमारी सारी सब्जियां अच्छे से भून भी जाएगी और इनका क्रंच बना रहेगा। हमें सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ 50% ही कुक करेंगे। और अब हम इसमें 2 मीडियम साइज के बारीक कटे हुए लाल टमाटर डालेंगे। आप pasta के लिए जब भी टमाटर डालें तो लाल टमाटर का ही यूज़ करें। लाल टमाटर आपके जल्दी पकेंगे भी और इसका फ्लेवर पास्ते में बहुत ही अच्छा आती है। और अब हम गैस का फ्लेम फिर से 25 से 30 सेकंड के लिए हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे टमाटर को हम चलाते हुए सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। ढक कर 2 मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे, जिससे टमाटर हमारी जल्दी गलेगी। और टमाटर की जगह आप टमाटर प्यूरी या फिर टमाटर की जगह केचप का भी यूज़ कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें स्वाद अनुसार या हाफ टी स्पून नमक डालेंगे। नमक आप थोड़ा कम ही यूज़ करें, क्योंकि जब हम इसमें सॉस डालेंगे तो सॉस में भी नमक का फ्लेवर होता है। तो नमक आप अगर इस टाइम पे ज़्यादा ऐड करेंगे तो हमारे pasta में नमक ज़्यादा हो जाएगी। और नमक डालकर हम इसे अच्छे से टमाटर के साथ मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं सब्जी हमारी काफ़ी अच्छे से गल गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इस टाइम पे हम इसमें बॉईल किए हुए pasta डालेंगे। और आप देख सकते हैं pasta हमारी एकदम खिली खिली है, ये बिल्कुल भी चिपकी नहीं है। और अब हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे pasta को हम सब्जियों के साथ इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। pasta को सब्जियों के साथ मिलाते हुए लगभग 1 मिनट हो गए हैं और pasta हमारा धीरे धीरे भुन भी गया है और सब्जियों के साथ मिक्स भी हो गई है। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और इसमें 1 से 2 चम्मच पिज़्ज़ा मिक्स या फिर मिक्स हर्ब्स डालेंगे। आप इसकी जगह ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें 5 से 6 चम्मच टमाटो केचप या टमाटो सॉस डालेंगे। और इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें, जिससे आपके pasta बिल्कुल भी पैन में चिपकेंगे नहीं। और अब हम स्पैचुला से पास्ते को अच्छे से टमाटर सॉस के साथ मिक्स कर लेंगे, जिससे हमारा pasta बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनेगी। और इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप जब भी कुछ चटपटा और टेस्टी खाने का मन हो तो आप इसे इंस्टेंट सिर्फ 5 से 10 मिनट में बना सकते हैं। और आप इसे इस तरीके से ढेर सारी सब्जियां डाल करके बनाएं और बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है। जब भी आप बाज़ार से pasta लाए तो आप पैकेट वाले ही pasta का यूज़ करें, क्योंकि वो सूजी से बनती है और हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है। आप खुले वाला पास्ते का यूज़ ना करें क्योंकि वो मैदे से बनी होती है और पास्ते को जब आप बनाएंगे तो वो कुछ समय के बाद हार्ड हो जाती है। तो आप हमेशा पैकेट वाले सूजी से बने पास्ते का यूज़ करें जो बनाने के 4 घंटे के बाद भी अगर आप इसे खाएंगे तो ये एकदम फ्लेवरफुल और सॉफ्ट रहती है। और अब आप देख सकते हैं हमारा pasta बनके तैयार हो गई है। और चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं और आप इसे अपना फेवरेट केचप या फिर इसे ऐसे ही खाएं। तो आप इस तरीके से pasta बनाएं और वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें, जिससे मैं आप सभी के लिए ऐसी और आसान वीडियो लाती रहूँगी। और चैनल को अधिक से अधिक सपोर्ट करें। Thanks for watching. मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।